हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सब बेहतर होंगे। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम हिंदी का टेस्ट करने वाले हैं, ऐसा मॉक टेस्ट जिसमें आपके टेन क्वेश्चन होंगे और ऐसे क्वेश्चन होंगे जो आपके यूपी टीटी, सुपर टीटी सहित किसी भी शिक्षक भर्ती के लिए वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं। और ये स्पेशल टेन क्वेश्चन हम लोग इस वीडियो में करेंगे। तो शुरू करेंगे दोस्तों वीडियो, और देखिएगा एक एक क्वेश्चन बेहतरीन ढंग से आप तैयार कर लीजिएगा। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है दोस्तों। क्वेश्चन है, मार शब्द निम्न में किसका पर्यायवाची है? बताइएगा, मार शब्द जो है वो किसका पर्यायवाची है? स्वर्ण का, अनंग का, जादू का या अधम का? तो दोस्तों मार जो है, मार बोला जाता है कामदेव को। किसे? कामदेव को बोला जाता है मार। और इसका जो पर्यायवाची हो जाएगा दोस्तों वो आपका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, अनंग का पर्यायवाची है मार। और कामदेव का और भी नाम होते हैं, जैसे आपका मनोज जो है ये कामदेव का नाम है, मदन अगर बोले तो ये भी आपका कामदेव का पर्यायवाची है। यानी ये आपस में सारे क्या हैं दोस्तों, पर्यायवाची हैं एक दूसरे के, ठीक है। इनका मूल अर्थ है कामदेव। तो बी ऑप्शन फिलहाल इस क्वेश्चन का राइट हो जाएगा। अगला बढ़ेंगे दोस्तों, अगला क्वेश्चन है, पंगु का विलोम शब्द क्या है? पंगु क्या होता है दोस्तों? पंगु एक हिसाब से आपका जैसे लंगड़ा होता है, तो पंगु का ये तो समानार्थी शब्द हो गया लंगड़ा, और इसका जो अपोजिट होगा, विलोम होगा दोस्तों पंगु का, वो आपका हो जाएगा ए ऑप्शन या बी या सी या डी। तो पंगु का दोस्तों राइट जवाब जो जाएगा, पंगु का विलोम सुडौल हो जाएगा, ऑप्शन आपका डी राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है। क्वेश्चन क्या है दोस्तों? मानसिक भाव छिपाना, इस वाक्यांश के लिए सार्थक एक शब्द क्या होता है? मानसिक भाव छिपाना यानी मन के भावों को छिपाना, इसके लिए आप वाक्यांश के लिए एक शब्द बताइए। अमस होगा या अक्षधूर्त होगा या अवहिता होगा या असूया होगा। तो दोस्तों मानसिक भाव छिपाना इस वाक्यांश के लिए एक शब्द जो होगा ऑप्शन सी राइट हो जाएगा, अवहिता होगा, ऑप्शन सी सही होगा। और अगला क्वेश्चन लेंगे, क्वेश्चन है आपका अगला, कौन से वर्णों को व्यंजन तथा स्वर के मध्य का माना जाता है? वो कौन से वर्ण हैं जिन्हें व्यंजन और स्वर के मध्य का माना जाता है? अनुस्वार, अयोगवाह, ऊष्म या अंतस्थ। तो दोस्तों आपका जो राइट जवाब जाएगा वो ऑप्शन बी के साथ जाएगा। अयोगवाह को दोस्तों स्वर और व्यंजन के मध्य का माना जाता है। और अयोगवाह आपके कौन कौन से होते हैं? एक तो अंग होता है और एक आह होता है। ऊष्म व्यंजन दोस्तों अगर बात करें, आपका वर्णमाला का वीडियो ऑलरेडी चैनल पर पड़ चुका है, आप जाएंगे तो मिल जाएगा। ऊष्म व्यंजन जो है दोस्तों वो आपके कौन से होते हैं? तीनों आपके सा होते हैं, ये आपके तीनों सा और हा, ठीक है, तीनों सा आपके और हा ये ऊष्म व्यंजन होते हैं। अंतस्थ व्यंजन की बात करें तो या, रा, ला और वा ये आपके अंतस्थ व्यंजन होते हैं। तो फिलहाल इस क्वेश्चन का राइट जवाब जो जाएगा वो ऑप्शन बी के साथ जाएगा। बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन लेंगे। अगला क्वेश्चन आपका है, प्रयत्न के आधार पर ला किस प्रकार की ध्वनि है? तो दोस्तों ला किस प्रकार की ध्वनि है बताइएगा। पार्श्विक है, उत्क्षिप्त है या प्रकंपित है या आपका ऊष्म है? तो ला जो है वो आपकी पार्श्विक हो जाएगी, यानी ला का उच्चारण करते समय जो है वायु जो आपकी जीभ के दोनों पार्श्व से निकल जाती है उसे पार्श्विक व्यंजन बोलते हैं। तो ये आपका ला होता है। उत्क्षिप्त की बात करें तो आपका ढ़ा और ढ़ा ये आपके उत्क्षिप्त व्यंजन होते हैं। तो आपका इस क्वेश्चन के लिए राइट जवाब दोस्तों ए ऑप्शन हो जाएगा। और बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन अगला देखेंगे, बादल घिराए और बारिश होने लगी। बेहतरीन क्वेश्चन दोस्तों, बेहतरीन क्वेश्चन का ये वीडियो है जिसमें टेन क्वेश्चन आपके ऐसे हैं जो बहुत ही बेहतरीन हैं। क्वेश्चन है आपका, बादल घिर आए और बारिश होने लगी, रचना की दृष्टि से कैसा वाक्य है? सरल है, संयुक्त है, आज्ञावाचक है या निषेधवाचक है? तो बादल घिराए और बारिश होने लगी, ये जब दो शब्दों को दोस्तों, दो वाक्यों को और के माध्यम से जोड़ा जाता है तो वहां पे संयुक्त वाक्य हो जाता है। बी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा इस क्वेश्चन के लिए। चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा। आपको सीडीपी, इन्वायरमेंट, हिंदी और आपकी मैथ की क्लास हर रात नौ बजे होती है, तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा, नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा, ताकि दोस्तों आपको नौ बजे करेक्ट वीडियो मिल जाएगी। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द यौगिक है, रूढ़ नहीं है? आपके पास चार ऑप्शन दिए गए हैं। तो विद्यालय को देखिए, यौगिक कौन से शब्द होते हैं जिनको तोड़ने पर सार्थक अर्थ निकलता है। जैसे विद्यालय को अगर हम तोड़ते हैं तो विद्याधन आपका आलय हो जाता है, विद्याधन आलय, तो इसका दोस्तों अर्थ निकल रहा है। आप नाक को तोड़ेंगे अगर तो ना प्लस का, इस तरीके से। कान को अगर करेंगे तो हम का धन ना आपका हो जाएगा, और जल को करेंगे तो जा धन ला। इनमें से किसी का भी अगर हम अलग-अलग कर देते हैं, तोड़ देते हैं, तो कोई मीन्स नहीं निकलेगा, कोई अर्थ नहीं निकलेगा, इसलिए ये रूढ़ शब्द हैं। और यौगिक कौन है आपका? विद्यालय दोस्तों यौगिक है, क्योंकि इसे हम तोड़ेंगे तो इन दोनों चीज़ों के जो टूटेंगे शब्द, इनके अर्थ निकलेंगे, विद्याधन आलय, इसलिए आपका ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन आपका है, निम्न में से कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है?
तो स्त्रीलिंग शब्द आपको ढूंढना है। प्रभाव, प्रभाव होता है, आपने कभी सुना है प्रभाव होती है, तो प्रभाव होता है, ये कैसा दोस्तों? मस्कुलिन जेंडर यानी आपका पुल्लिंग है। निर्माण किया जाता है, निर्माण की नहीं जाती है। निर्माण किया, बोलने के भाव से समझेंगे, निर्माण किया जाता है यानी ये भी आपका पुल्लिंग हो गया। विवाह होता है, आपने कभी सुना विवाह होती है, तो विवाह होता है कैसा वर्ड है आपका? पुल्लिंग है। भाषा दोस्तों लिखी जाती है, आपने कभी सुना है भाषा लिखा जाता है, तो आपका क्या हो जाएगा ये? ये आपका स्त्रीलिंग हो जाएगा भाषा शब्द। भाषा हमेशा लिखी जाती है, इस्तेमाल की जाती है, तो बी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। और बढ़ेंगे अगला क्वेश्चन, बताइए फटाफट आंसर सोचिएगा। संज्ञा शब्द जो कावेरी है ये किस प्रकार की संज्ञा है? जातिवाचक, व्यक्तिवाचक, भाववाचक, समूहवाचक। तो दोस्तों जब नाम पर्सनल लिया जाता है, जैसे गंगा है, यमुना है, कावेरी है, तो यहां पर कौन सी संज्ञा हो जाती है दोस्तों? आपका व्यक्तिवाचक संज्ञा हो जाती है। यहां पे आपकी व्यक्तिवाचक संज्ञा हो जाएगी, बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। भाववाचक संज्ञा जहां पर फीलिंग होती है, जैसे गर्मी, जाड़ा या बुढ़ापा, जवानी, इस तरह इस तरह के शब्द अगर आएंगे तो वहां भाववाचक संज्ञा होगी। तो आपका फिलहाल बी ऑप्शन इस क्वेश्चन में राइट हो जाएगा। अगला दोस्तों क्वेश्चन है टेन नंबर आपका क्वेश्चन क्या है? निम्न में भाववाचक संज्ञाएं कौन सी हैं? सेना, कुंज, परिवार, यौवन, लोभ, मोह, लड़का, मित्र, पंडित, या आपका डी ऑप्शन है हिमालय, होली, नर्मदा। तो भाववाचक इसमें से कौन सी संज्ञा दोस्तों? यौवन, अपने यौवन एक भाव है और लोभ भी एक भाव है, मोह भी एक क्या है, फीलिंग है। तो बी ऑप्शन आपका इस क्वेश्चन के लिए राइट हो जाएगा। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में टेन क्वेश्चन किए हैं, कल एक बार फिर से नौ बजे मुलाकात होगी। पढ़ते रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम।